पुल्मार्णिंग स्टुडेंट्स मैं हेरं दुएधी साइक अध्यापक गड़ित आधित बिर्णा इंटर्विएट कादिर लेहनुदूर्ट से मैं आप लोगों को गड़ित में का यह ट्रापिक है समी करन इसे क्रेशन कहते हैं उसके वारे माज हम लोग चर्चा करेंगे समी करने बेसिकली चर और अचा रासियों से मिलके बना होता है चर और अचा रासियां चर रासियां बेरासियां बेरासियां होती हैं जिन्हें हम अपनी सुविधा के अनुसार मान में बदल सकते हैं जैसे X, Y, Z, P, Q, यानि इतने विएक्पा रेट होते हैं सभी को हम अपनी सुगदा के अनुसार जैसे हम इसा जैसे X अलावा तो Y अलावा ने जैसे इन को अपनी सुगदा के अनुसार हम जहां पर चाहें तो वहां पर मान सकते हैं लेकिन अचा रासियां ये रासियां होती है जिनका मान हमेंसा पांस्टेंट रहता यानि कभी नीग गदला नहीं जा सकता है जैसे दो ती चार पांच इस तरह से ये अचा रासियां कहलाती है जैसा कि आप लोग बोर्ट पे देख रहे हैं समीकर्ण को मुथ ती आगों में बाटा गया है एक रैखिक समीकर्ण होता है दूसरा दुधास समीकर्ण और तीसरा बल्बद रेक्षिक समिकरण लिनिय रुक्य इसम रेकिक से नाव से ही पता चलता है याय एक रेका में जो सरण रेका को दिलुपित करें अर्थाद ऐसे समिकरण जिसमें चर की अधिकतम घात एक हो वे सभी समिकरण लोते हैं वो रैखिक समीकरण कहलाते हैं जो धास समीकरण जिनमें चर्क अधितम धात दो हो और जिन्हें हम धास समीकरण को पॉर्ट्रेटिक केसंस भी कहता है तो आज बच्चों हम सबसे पहले रैखिक समीकरण के बारे में जानेंगे के रैखिक समीकरण क्या होता है